तो गाइस आज का जो वीडियो है वो मेरे पिछले वीडियो का कंटिन्यूएशन है, जिसमें मैंने आप लोगों को Casein Protein के बारे में डिटेल में बताया था कि Casein Protein क्या होता है, कैसे काम करता है, ये Whey Protein से क्यों डिफरेंट होता है, क्या आपको इसे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, उन सब के बारे में मैंने डिटेल में कवर किया था। और साथ ही साथ उस वीडियो में आप लोगों को ये बोला था कि जो आज का वीडियो है उसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोग केसीन सप्लीमेंट लेना चाहते हैं तो कौन से फॉर्म का केसीन सप्लीमेंट बेस्ट होता है, क्या वो MICELLARCASEIN होता है या CALCIUMCASEINATE होता है, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो गाइस बात करूं अगर MICELLARCASEIN की, तो देखिए MICELLARCASEIN को फिल्टर किया आता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन टेक्निक से, जो कि एक नेचुरल मेथड है आपके प्रोटीन पाउडर को फिल्टर करने के लिए। मतलब इसके द्वारा जो प्रोटीन पाउडर फिल्टर किया जाता है वो आपको अनडीनेचर्ड यानी कि नेचुरल प्रोटीन मिलता है। जबकि जो CALCIUMCASEINATE होता है उसे फिल्टर किया जाता है केमिकल्स का उपयोग करके, यानी केमिकल्स का यूज करके, जिसकी वजह से CALCIUMCASEINATE जो है डीनेचर्ड प्रोटीन हुआ। मतलब ये उतना नेचुरल प्रोटीन नहीं हुआ जितना कि MICELLARCASEIN होता है। देखिए क्योंकि MICELLARCASEIN को एक नेचुरल मेथड से फिल्टर किया जाता है, इसलिए उसमें मिल्क के बायो एक्टिव पेप्टाइड्स यानी प्रोटीन के नेचुरल तत्व, जिन्हें हम ग्लाइको मैक्रोपेप्टाइड्स और कैसोमॉर्फिन्स बोलते हैं, वो बरकरार रहते हैं। क्या रोल होता है इन प्रोटीन के नेचुरल तत्व के, जिन्हें हम ग्लाइको मैक्रोपेप्टाइड्स और कैसोमॉर्फिन्स बोलते हैं? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये आपके बॉडी में आपकी इम्यूनिटी को इंप्रूव करते हैं, आपके डाइजेशन सिस्टम को इंप्रूव करते हैं, आपके बॉडी में कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाते हैं। साथ ही साथ इसमें antiviral property, anti microbial property होती है। ये आपके बॉडी में डायरिया को भी कंट्रोल करते हैं और ये एज अ पेन रिलीवर भी एक्ट करते हैं। तो इतने सारे बेनिफिट्स होते हैं प्रोटीन के नेचुरल तत्व में, जो आपको MICELLARCASEIN में तो मिलेगा, पर CALCIUMCASEINATE में इसकी मात्रा बहुत ही कम होती है या बहुत हद तक खत्म हो जाती है, क्योंकि CALCIUMCASEINATE को फिल्टर किया जाता है केमिकल मेथड्स का उपयोग करके। इसीलिए गाइस मैं जितने भी अपने Whey Protein के रिव्यूज़ क्या हूँ उसमें भी आप लोगों से बोलता हूँ कि जब भी आप Whey Protein लें तो Whey Protein में हमेशा देखें कि वो कौन से मेथड से फिल्टर हुआ है, क्योंकि वो Whey Protein जो कि माइक्रो फिल्टर्ड, अल्ट्रा फिल्टर्ड और cross flow micro filter technique से फिल्टर हुआ है, वो Whey Protein natural Whey Protein हुआ, क्योंकि इसमें प्रोटीन के सारे नेचुरल तत्व बरकरार रहते हैं। जबकि जो चौथा मेथड होता है जिसे हम बोलते हैं आयन एक्सचेंज, अगर उस मेथड से आपका Whey Protein फिल्टर हुआ है तो उसे हम बोलते हैं डीनेचर्ड प्रोटीन, क्योंकि इसमें प्रोटीन के नेचुरल तत्व नष्ट हो जाते हैं या बहुत हद तक कम हो जाते हैं। ठीक उसी तरह जब आप केसीन सप्लीमेंट ले रहे हो तो हमेशा लेबल पे ये पढ़ें कि आपका केसीन सप्लीमेंट MICELLARCASEIN होना चाहिए, ताकि आपको प्रोटीन के सारे नेचुरल तत्व मिल रहे हैं, ना कि CALCIUMCASEINATE होने चाहिए जिसमें प्रोटीन के नेचुरल तत्व नष्ट हो जाते हैं या बहुत हद तक कम हो जाते हैं। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही। मिलता हूं आपसे अपने अगले वीडियो में, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपके पास बजट कम है तो आप केसीन सप्लीमेंट से भी सस्ते रेट में क्या ले सकते हैं जो केसीन से भी ज़्यादा हेल्प करेगा आपको आपके मसल बिल्डिंग गोल्स में। ऑलराइट गाइस, तो take care, stay safe and जय हिंद।